Bihar की राजनीति में पिछले कई दिनों से अफवाहों और अटकलों का दौर जारी है। कोई कह रहा है कि नीतीश बाबू आरजेडी के साथ गठबंधन बनाने वाले हैं, कोई कह रहा है कि आरसीपी सिंह कोई बड़ा खेल करने वाले हैं, कोई कह रहा है कि bjp अपना मुख्यमंत्री बनाने का दबाव बढ़ा रही है। यानी जितने मुंह उतनी बातें। हैरानी की बात यह है कि इन अफवाहों से अलग हटकर एक और खबर अचानक से सोशल मीडिया पर तैरने लगी। पटना से लेकर दिल्ली तक ये दावा किया जाने लगा कि नीतीश बाबू ने विधायकों को बहत्तर घंटे तक पटना में ही रहने का निर्देश जारी कर दिया है। ये दावा किया गया कि JDU आलाकमान ने अपने तमाम विधायकों को बहत्तर घंटे तक पटना नहीं छोड़ने का फरमान जारी किया है। अब इस खबर के वायरल होने के बाद Bihar का सियासी पारा हाई हो गया है। इधर तमाम अटकलों के बीच भगवा खेमे में बेचैनी छाई हुई है। अब इन अफवाहों पर विराम लगाने के लिए Bihar सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार खुद ही आगे आए हैं। श्रवण कुमार ने कहा कि यह खबर पूरी तरह से बेबुनियाद है, क्योंकि इसके बारे में जानकारी न तो उनको है और न ही उनके विधायकों को है।
अब पता नहीं खबर कहाँ से चल रही है, हमारे विधायकों को भी मालूम नहीं है कि खबर कहाँ से चल रही है। कई विधायकों ने जो ये समाचार पत्रों में खबर चल रही है उसके बारे में हमसे जानकारी चाहा है। हमने कहा कोई इस तरह की खबर नहीं है और कोई निर्देश नहीं है और पता नहीं कहाँ से हवा में खबर चलती रहती है, तो हम लोग के समझ से भी परे हो जाता है। तो ये खबर बेबुनियाद है, सच्चाई से इसका कोई संबंध नहीं है। और इस तरह की खबर चलाने वाले जो हमारे टेलीविजन्स हैं, मीडिया के जो साथी लोग हैं, उनको भी कम से कम पहले पूछताछ कर लेना चाहिए कि ये इसमें इस तरह की खबर है कि नहीं। तो इस तरह की खबर से समाज में एक तरह से पैनिक फैलता है, तो इस तरह की पैनिक फैलाने की आवश्यकता नहीं।
लेकिन असमंजस में तो विधायक और पूरे पूरा का पूरा गठबंधन असमंजस में है कि आखिर क्या चल रहा है।
नहीं, सबको मालूम है। जब हम लोग के पार्टी के विधायकों ने माननीय नीतीश कुमार जी को राज्यसभा के लिए अधिकृत कर दिया और पार्टी के क्या कार्यक्रम चल रहे हैं, डे टू डे के खबर हमारे माननीय विधायकों को, सभी पार्टी के साथियों को मिलता रहता है। तो सारा जो खबर है उससे अवेयर है लोग, सारी खबर की जानकारी रहती है, लेकिन ये खबर कहाँ से चल रही है ये हम लोग खुद पता नहीं है।
वहीं Bihar के वर्तमान राजनीतिक हालात पर ही हम प्रधान महासचिव डॉक्टर दानिश रिजवान ने भी बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा कि Bihar में कोई राजनीतिक संकट नहीं है। दानिश ने कहा कि 2025 तक एनडीए की सरकार चलेगी।
देखिए, Bihar में सियासी संकट जैसा कोई माहौल नहीं है, कोई राजनीतिक उठापटक नहीं होना है। Bihar में एनडीए की सरकार है और 2025 तक एनडीए की सरकार चलेगी। कुछ लोग भ्रम पैदा कर रहे हैं कि जनता दल यूनाइटेड की तरफ से फरमान जारी हुआ है कि जनता दल यूनाइटेड के तमाम विधायक पटना में रहेंगे। मैं इस भ्रम को दूर कर देना चाहता हूं कि ऐसा कोई फरमान जारी नहीं हुआ है। JDU के विधायक चूंकि लगन का टाइम चल रहा है तो अपने अपने क्षेत्र में है। रही बात राष्ट्रीय जनता दल के नेताओं की कि अगर उनको खुश होना है तो खुश हो ले, लेकिन Bihar में Bihar की जनता ने जंगल राज के खिलाफ मैंडेट दिया है और Bihar में एनडीए की सरकार थी, है और 2025 तक चलेगी।
नीतीश बाबू के दिमाग में क्या चल रहा है, इसकी थाह लेना किसी के बूते से बाहर है। अब बहत्तर घंटे गुजरने के बाद ही पता चल पाएगा कि Bihar की राजनीति किस करवट बैठेगी। पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से अभिषेक की रिपोर्ट।